नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इंडिया की top most two battery manufacturer companies के बारे में। पहला हम लोग एक्साइड इंडस्ट्रीज़ के बारे में बात करेंगे और दूसरा हम लोग अमराजा बैटरीज का देखेंगे और लास्ट में हम लोग चार्ट पे भी चल कर देखेंगे और एनालाइज करेंगे कि कब हम लोग को एंट्री मिल सकता है। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, बहुत ही वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाला है। और बात करें दोस्तों पहले हम लोग एक्साइड इंडस्ट्रीज़ की, तो इंडिया के लार्जेस्ट स्टोरेज बैटरी मैन्युफैक्चरर है और रिसेंटली कंपनी ने इलेक्ट्रिक व्हीकल बैटरी बनाने के लिए भी स्विट्जरलैंड की एक कंपनी से टाई अप किया है। तो हम लोग जान रहे हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल में लिथियम आयन बैटरी लगता है, उसके लिए ना कंपनी ने एक प्लांट सेटअप किया है गुजरात में। तो यही हम लोग एक्साइड का न्यूज़ आया है कि एक्साइड और लेक्लांचे जो ज्वाइंट वेंचर करने वाला है इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग में, और कंपनी का प्लान है कि एफ वाई ट्वेंटी थ्री तक इसको ब्रेक इवन तक लिया जाए, मतलब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को रेवेन्यू के बराबर ले जाया जाए, ताकि इलेक्ट्रिक व्हीकल का जो डिमांड बढ़ रहा है उसमें ये पार्टिसिपेट कर सके और लिथियम आयन बैटरी बनाने में एक लीडिंग रोल प्ले कर सके। और इस ज्वाइंट वेंचर का नाम रखा गया है दोस्तों नेक्स्ट चार्ज। ये ज्वाइंट वेंचर है एक्साइड इंडस्ट्रीज के बीच में और स्विट्जरलैंड की कंपनी लेक्लांचे के बीच में। और कंपनी का प्लान है कि नेक्स्ट ईयर तक इसको ब्रेक इवन तक लिया जाए, कि मतलब ज़्यादा कंपनी को लॉस ना हो, उस वक्त cost of production equal to revenue तक पहुंच जाया जाए। उसके बाद कंपनी इस क्षेत्र में भी प्रॉफिटेबल हो जाएगी। ऐसे भी एक्साइड इंडस्ट्रीज एक प्रॉफिटेबल कंपनी है और ज़्यादा तो ग्रोथ नहीं है अभी तक, लेकिन इलेक्ट्रिक व्हीकल आने के बाद हम लोग इसमें ज़्यादा शार्प ग्रोथ देख सकते हैं। और हम लोग एक्साइड इंडस्ट्रीज़ की मार्केट कैप की बात करें तो लगभग 14,500 करोड़ के करीब इसका मार्केट कैप है। तो कंपनी एक मिड कैप की कंपनी है और करंट प्राइस एनएसई पे चल रहा है 171। स्टॉक का पी 17.2 पे मिल रहा है, जो कि आपको बहुत ही अच्छे प्राइस पे आपको मिल रहा है। और डिविडेंड यील्ड भी कंपनी का लगभग 1% से ऊपर है, जो कि बहुत ही अच्छा बात है। और आर ओ सी 15.4% है, जो कि कम से कम 15% होना चाहिए। और रिटर्न ऑन इक्विटी भी करीब 11.5% है। तो कंपनी का पैरामीटर्स भी बहुत ही अच्छा है। तो हम लोग बात करें दोस्तों एक्साइड इंडस्ट्रीज़ की फाइनेंशियल्स की, तो 2018 में कंपनी का रेवेन्यू करीब 13,000 करोड़ के करीब था, वो बढ़ के हो चुका है 2021 में करीब 15,000 करोड़ के अबव जा चुका है। तो स्टीप जंप तो हम लोग नहीं बोलेंगे कि रेवेन्यू में बढ़ रहा है, बहुत ज़्यादा ग्रोथ तो नहीं है, लेकिन हम लोग प्रॉफिटेबिलिटी भी कंपनी का देख रहे हैं तो 690 करोड़ से बढ़ के हो चुका है 810 करोड़। तो मेन गेम चेंजर साबित होगा इलेक्ट्रिक व्हीकल में इसका कदम रखना, जो लिथियम आयन बैटरी बनाने जा रही है कंपनी, तो इस सेक्टर में ग्रोथ बहुत ही ज़्यादा एक्सपोनेंशियल होने का उम्मीद है।
और अगला स्टॉक की बात करें दोस्तों तो सेकंड नंबर की इंडिया की लार्जेस्ट बैटरी मैन्युफैक्चर है अमराजा बैटरीज और कंपनी का दो पॉपुलर प्रोडक्ट्स है पावर जोन और एमेरॉन। इसके बारे में हम लोग जानते होंगे और अपने घर में भी यूज़ करते होंगे। व्हीकल्स और यूपीएस और इन्वर्टर ये सब में इसका बैटरी यूज़ होता है और इंडस्ट्रीज़ में भी इसका बैटरी यूज़ होता है। तो बहुत ही क्वालिटी शेयर। और बात करें दोस्तों हम लोग अमराजा बैटरीज की मार्केट कैपिटलाइजेशन की तो करीब 11,000 करोड़ के करीब इसका मार्केट कैप है और करंट प्राइस जो एनएसई पे चल रहा है वो 635 है। स्टॉक का पी इसका भी बहुत ही शानदार है, करीब 16 के पी पे आपको मिल रहा है, तो एक अंडर वैल्यूड स्टॉक के श्रेणी में है। और डिविडेंड यील्ड की बात करें 1.73% का डिविडेंड यील्ड बहुत ही शानदार डिविडेंड यील्ड भी देता है। और आरओसीई की बात करें तो करीब 21.6% है और return on equity 16.2% है। जनरली हम लोग 15% को ही बेस्ट मानते हैं और दोनों ही पैरामीटर्स आपको 15% से अबव मिल रहा है। तो पैरामीटर्स के मामले में अमराजा बैटरीज बहुत ही शानदार कंपनी है। तो बात करें हम लोग अमराजा बैटरीज के फाइनेंशियल्स की तो 2018 में कंपनी का रेवेन्यू करीब था 6000 करोड़ के अबव, जो कि 2021 में बढ़ के हो चुका है 7000 करोड़ से अबव जा चुका है। तो हम लोग को ज़्यादा तो नहीं लेकिन स्टीडी ग्रोथ हम लोग को देखने को मिल रहा है अमराजा बैटरीज के रेवेन्यू में। और सेम हम लोग प्रॉफिट में भी देख रहे हैं 470 करोड़ से प्रॉफिट बढ़ के हो चुका है 650 करोड़। तो लास्ट टू ईयर से तो कोरोना चल रहा था तो उससे में हम लोग को ज़्यादा प्रॉफिटेबिलिटी और ग्रोथ देखने को नहीं मिला है। और कंपनी ने हाल फिलहाल में ही तिरुपति में अपना एक इलेक्ट्रिक व्हीकल का बैटरी बनाने वाला लिथियम आयन जिससे बैटरी बनेगा उसका एक प्लांट डाला है, तो आगे कंपनी का ग्रोथ प्रोस्पेक्ट भी अच्छा दिख रहा है। और पिछले वन ईयर में दोनों एक्साइड बैटरीज और अमराजा बैटरीज ने पुअर return दिया है। अमराजा बैटरीज ने करीब 26% का निगेटिव return दिया है, वहीं एक्साइड बैटरी मात्र 0.12% का return दिया है। तो return भी इसमें ड्यू है दोस्तों। तो दोनों कंपनीज ने पिछले वन ईयर में बहुत ही पुअर return दिया है, तो इसलिए हम लोग मान के चल रहे हैं कि आगे आने वाले समय में कुछ अच्छा return दे सकता है। अभी हम लोग को दोनों अच्छे प्राइस पे भी मिल रहा है, तो हम लोग चार्ट पे चलकर देखते हैं कि कैसे हम लोग को एंट्री लेना है। और अब हम लोग आ चुके हैं दोस्तों जीरोधा के अपने चार्टिंग प्लेटफॉर्म पे और हम लोग एक्साइड इंडस्ट्रीज़ के चार्ट को एनालाइज करके देखते हैं। और हम लोग तीन इंडिकेटर्स यूज करते हैं। पहला 20 का मूविंग एवरेज जो कि आपको ब्लू लाइन शो कर रहा होगा, और दूसरा हम लोग 200 डेज का मूविंग एवरेज यूज करते हैं जो कि आपको पिंक लाइन शो कर रहा होगा। और तीसरा इंडिकेटर्स हम लोग पिवट पॉइंट्स या पिवट लाइन भी लगाते हैं जो सपोर्ट या रेजिस्टेंस बताएगा। अगर प्राइस अपवर्ड मूवमेंट करेगा तो प्राइस को रेजिस्टेंस देता है पिवट लाइन, अगर डाउनवर्ड मूवमेंट करेगा तो प्राइस को सपोर्ट देता है पिवट लाइन। जो हमारे पुराने व्यूवर्स हैं वो तो ये सब जानते होंगे। और हम लोग एक थंब रूल भी याद करते हैं कि जब भी प्राइस 200 डेज़ के वेल बिलो चले या करीब में रहे तो हम लोग बाई करना पसंद करते हैं। लेकिन हम लोग देख रहे हैं प्राइस एक्साइड बैटरीज में लगातार गिरावट के दौर से गुजर रहा है और अपने टॉप से करीब बहुत ही ज़्यादा फॉल कर चुका है और हम लोग को 30-40 परसेंट डिस्काउंट पे भी मिल रहा है एक्साइड इंडस्ट्रीज़। तो हम लोग बेस्ट समय है अभी बाई करने का, क्योंकि प्राइस 200 डेज़ के वेल बिलो चल रहा है। और अभी बेस्ट समय है एक्साइड इंडस्ट्रीज़ को बाई करने का, क्योंकि प्राइस 200 डेज़ के वेल बिलो चल रहा है और बहुत ही ज़्यादा गिरावट हो चुका है। तो हम लोग बोलेंगे कि यहाँ पे अगर एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल बनता है तो यहाँ पे आप लोग कुछ क्वांटिटी बाई करके चलिए, एक बार में टोटल क्वांटिटी बाई नहीं करना है। अगर मान लीजिए और भी प्राइस नीचे आता है तो नीचे का पिवट देखते जाएंगे और हम लोग क्वांटिटीज़ को ऐड करेंगे। लेकिन एक बात बता दें, डाउन ट्रेंड में आप लोग ज़्यादा एवरेजिंग नहीं कीजिएगा। डाउन ट्रेंड में अपना एवरेजिंग करने का बहुत ही ज़्यादा घाटा होता है। मान लीजिए ये प्राइस डाउन ट्रेंड में जा रहा है और आप खरीदते जा रहे हैं तो ऐसा बहुत ही आपका प्राइस निगेटिव चला जाएगा, आपका बाइंग प्राइस करीब 20 परसेंट तक नीचे चला जाएगा। तो अगर मान लीजिए कोई स्टॉक में आप फंस भी जाते हैं तो वहाँ पे होल्ड करें, ज़्यादा डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग ना करें, पिवट्स का वेट करें। मान लीजिए ये पिवट है, फिर अगला पिवट ये है, तो ये सब पिवट पे आप लोग अगर सपोर्ट लेने की कोशिश करता है तो अपना एंट्री को बढ़ा सकते हैं। लेकिन बार बार डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग ना करें, हम लोग अप ट्रेंड में एवरेजिंग करते हैं। जैसे ही प्राइस 20 का लाइन 200 डेज के मूविंग एवरेज को क्रॉस कर जाएगा और एक अपवर्ड डायरेक्शन में प्रोजेक्शन बना देगा करीब 45 डिग्री का एंगल, तो हम लोग इनगल्फिंग खोजते जाएंगे और अपना क्वांटिटी को बढ़ाते जाएंगे। इनगल्फिंग बोलते हैं, एक छोटा सा कैंडल होना चाहिए और बगल वाला बड़ा सा ग्रीन कैंडल होना चाहिए, ऐसा हम लोग खोजेंगे। और 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर चला जाए तो कुछ हम लोग प्रॉफिट बुक कर लेंगे। ज़्यादा 200 डेज़ के ऊपर हम लोग बाई करके नहीं चलेंगे, कुछ करेक्शन हो जाता है क्योंकि F I I D I S वहाँ पे सेल करता है। तो यही मेथड हम लोग लगाएंगे दोस्तों। और एक्साइड बैटरीज में आप लोग कुछ बाई करके चल सकते हैं, यहाँ पे बहुत ही अच्छे खासे प्राइस पे आप लोग को मिल रहा है और हम लोग को एक डब्लू पैटर्न भी जैसा दिख रहा है, यहाँ से प्राइस और भी ऊपर जा सकता है, कोई गारंटी नहीं है, लेकिन हम लोग अनुमान लगा सकते हैं। और बात करें हम लोग अमराजा बैटरीज में, तो इसमें और भी ज़्यादा हम लोग को गिरावट देखने को मिल रही है, क्योंकि इसका एक न्यूज़ आया था कि कंपनी का एक प्लांट को हाईकोर्ट ने शट डाउन कर दिया है, क्योंकि कुछ इन्वायरमेंट क्लियरेंस के कारण इसका एक प्लांट अभी बंद चल रहा है। तो कंपनी का हाईकोर्ट में अभी केस चल रहा था, इस कारण से इसमें कुछ नेगेटिव सेंटीमेंट के कारण इसमें लगातार गिरावट हम लोग को देखने को मिल रही है। और टॉप से अच्छा खासा फॉल कर चुका है और करीब 1000 के प्राइस से लगातार गिरावट के दौर से गुजर रहा है और 635 पे अभी इसका करंट प्राइस चल रहा है। तो आप लोग को करीब 40 परसेंट डिस्काउंट पे अमराजा बैटरीज मिल रहा है और बहुत ही ज़्यादा डाउन ट्रेंड था, इसलिए 200 डेज़ के वेल बिलो भी मिल रहा है। तो ये बेस्ट समय है दोस्तों एंट्री लेने का। एक बड़ा सा अगर ग्रीन कैंडल दिखता है आप लोग को तो यहाँ पे कुछ क्वांटिटी बाई कर लें, एक बार में टोटल क्वांटिटी बाई ना करें क्योंकि अभी डाउन ट्रेंड है, इसलिए और भी प्राइस नीचे आ सकता है। लेकिन स्मॉल स्मॉल क्वांटिटी आप लोग बाई करके चले, कंपनी का फ्यूचर ब्राइट है और इलेक्ट्रिक व्हीकल जो आएगा उसमें लिथियम आयन बैटरी का निर्माण करेगी कंपनी, तो फ्यूचर में अच्छा ग्रोथ पोटेंशियल हो सकता है। तो दोनों कंपनी शानदार है, इसमें कोई कहने की ज़रूरत नहीं है कि ये कंपनी लेना है वो कंपनी लेना है, दोनों आप लोग बाई करके चल सकते हैं, क्योंकि मिड कैप में भी आप कुछ एक्सपोजर दीजिए, क्योंकि केवल लार्ज कैप में नहीं, हम लोग को कुछ मिड कैप्स और स्मॉल कैप्स में भी इन्वेस्टमेंट करना है। तो होप आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। चलिए, थैंक यू.